हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम। यूपी b.ed scholarship 2021 के संदर्भ में लगातार आपको अपडेट दे रहा हूं। कल जो इन्फॉर्मेशन आया था वो सत्य है, ठीक है, पूरी तरह से प्रमाणित है, न्यूज़पेपर में भी निकल के आ चुका है, ठीक है। अंतिम तारीख बढ़ा दिया गया है, 21 तारीख इसका लास्ट डेट था और अब 25 तारीख कर दिया गया है, 4 दिन बढ़ गया है। ये न्यूज़ कल की थी। बात अब करते हैं, सर्वर इशू भी आ रहा है तो इसके लिए भी कमेंट आ रहा है। मैं सर्वर इशू के लिए ऑलरेडी वीडियो बनाकर बता चुका हूं कि अगर सर्वर इशू हो रहा है तो आप लोग रात में काम कीजिए, आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। आप मोबाइल से, लैपटॉप से अपना फॉर्म भरिए। सर्वर इशू का एक ही रीज़न है, दिन में क्या होता है कि दिन में लोग साइबर कैफ़े पे जाके भरते रहते हैं, लेकिन रात में साइबर कैफ़े बंद होता है, तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, फॉर्म नहीं भरते हैं। तो रात में क्या होता है कि सर्वर अच्छे से काम करता है, तो फॉर्म को रात में भरिए। क्लियर है। बात करते हैं डायरेक्ट एडमिशन वाले बच्चे कैसे भर सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। ये वीडियो मेन उसी पर है। ये न्यूज़ आप लोग पढ़ लिए होंगे। छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की समय सीमा बढ़ा दी गई है। समाज कल्याण विभाग ने कक्षा 11 और 12, स्नातक, स्नातकोत्तर कक्षाओं तथा मेडिकल, इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, नर्सिंग जैसे अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रम के गरीब और जरूरतमंद बच्चों के लिए छात्रवृत्ति फीस भरपाई के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की जो समय सीमा है उसको 21 तारीख से करके 25 अक्टूबर कर दिया गया है। क्लियर है। जो सेकंड न्यूज़ है आज का मॉर्निंग का, वो है सीटेट की जो डेट है वो 25 अक्टूबर कर दिया गया है। बहुत सारे बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए थे। केंद्रीय शिक्षा पात्रता परीक्षा के लिए आवेदन से चुके लोगों को राहत देते हुए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने ऑनलाइन आवेदन की जो तिथि थी, अंतिम तिथि, वो 19 अक्टूबर थी और उससे बढ़ाकर 25 अक्टूबर कर दिया गया है और आप फीस सबमिट कर सकते हैं 26 अक्टूबर तक। तो ये भी एक अच्छा न्यूज़ है आज मॉर्निंग का। क्लियर है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि अगर डायरेक्ट एडमिशन, देखो अभी तो पूल काउंसलिंग स्टार्ट होगा, ठीक है, तो पूल काउंसलिंग वालों के लिए नहीं बता पा रहा हूँ मैं, क्योंकि ये डायरेक्ट एडमिशन वाले कर सकते हैं। कैसे? देखिए, जब आप scholarship का फॉर्म भरते हैं, अगर आप आपके पास आय प्रमाण पत्र है और अगर जनरल वाले हो, अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हो, ओ बी सी से, तो अगर जाति लगता है तो जाति आपके पास है, तो उसके बाद की प्रक्रिया मैं बताता हूँ। देखो, एक ऑप्शन आएगा, एक ऑप्शन आएगा वहीं पे फंसता है चीज़ें। एक ऑप्शन आता है उसमें लिखा रहता है कि वर्तमान पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष में प्रवेश तिथि। इसका मतलब अगर आपने काउंसलिंग कराया है तो वहाँ पर आपको प्रवेश तिथि मिल जाता है। लेकिन अगर आपने डायरेक्ट एडमिशन वाले कैसे करेंगे, कैसे फॉर्म को फिल कर सकते हो, आप लोग अपने कॉलेज में संपर्क कीजिए और उनको बताइए कि इस ऑप्शन में वो क्या भरें, क्योंकि अभी डायरेक्ट एडमिशन तो हो नहीं रहा है। तो ये विकल्प, क्योंकि कॉलेज वाले ये उनका प्रत्येक ईयर का काम है, ठीक है, कॉलेज का प्रत्येक ईयर का काम है, तो वो लोग बता पाएंगे कि आप प्रवेश तिथि में कौन सा ऑप्शन चुनें या कौन सा डेट डालें कि आपका एडमिशन इस कॉलेज में होगा। पहली चीज़ तो आप फिक्स कर लीजिए कि आपका डायरेक्ट एडमिशन किस कॉलेज में लेना है। उसके बाद उस कॉलेज में जाके संपर्क कीजिए और उनसे ये पूछिए कि मैं प्रवेश तिथि कौन सा डालूं, वो लोग आपको राइट सजेशन दे पाएंगे। लेकिन पहले आप ये डिसाइड कीजिए कि आपको कौन से कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन लेना है, कंफर्म कीजिए इस चीज़ को, उसके बाद वो लोग आपकी हेल्प कर पाएंगे। इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। और अगर ये चीज़ नहीं करते तो आप scholarship नहीं मिलेगा, आप इससे वंचित रह जाएंगे। और पूल काउंसलिंग वाले जो बच्चे हैं वो हंड्रेड परसेंट इस चीज़ से वंचित होने वाले हैं और उनके लिए कोई विकल्प नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर आप पूल काउंसलिंग नहीं कराते हैं, डायरेक्ट कराते हैं, तो एक विकल्प ये बचता है जो मुझे सही लग रहा है, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और कुछ पूछना होगा तो डेफिनेटली comment कर देना। Thank you for watching this video. Next फिर से मिलते, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।